मेरे पड़ोसी ने कुछ माह पूर्व एक नई कार खरीदी। उन्होंने उस कार से अपने परिवार के साथ चेन्नई से दक्षिणी तमिलनाडु जाने का लंबे कार्यक्रम की योजना बनाई। वे कुछ दिन उस जगह रुके और वापस चेन्नई आ रहे थे। हाय, वे पहुँचने के कुछ ही मिनटों बाद एक पेड़ की बड़ी सी टहनी कार के बोनट पर अचानक आ गिरी। कार का सामने वाला हिस्सा ध्वस्त हो गया, शीशे और विंडशील्ड टूट गए। सौभाग्य से दो बच्चों के साथ परिवार सुरक्षित बच गया। किसी को एक खरोंच भी नहीं आई। कार नई थी, किंतु यह पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई थी। जैसे ही मैंने सुना तो मैंने कहा कि यह कार तो आपके लिए मनहूस सिद्ध हुई है। नई नई कार थी, पूर्णतः कार का बीमा था और कंपनी पड़ोसी को नई कार देने को राजी थी। मुझे लगा कि पड़ोसी उस मनहूस क्षतिग्रस्त कार के बदले नई कार लेने को सहमत हो जाएँगे, किंतु मेरे पड़ोसी कहने लगे, तुम्हें मेरी कार मनहूस क्यों लग रही है? यह तो लकी कार है। इसने दुर्घटना का खतरा अपने ऊपर लेकर हमारी जानें बचाई हैं। अगर हम जिंदा हैं तो इसी कार की वजह से। मुझे दूसरी कार नहीं चाहिए, इस कार को केवल रिपेयर की जरूरत है। मैं उनकी ऐसी सकारात्मक सोच देखकर आश्चर्यचकित रह गया। दोस्तों, हम जिंदगी में जितने भी लोगों से मिलते हैं उन सभी की सोच अलग-अलग हो सकती है, यानी जिंदगी को देखने का नजरिया अलग-अलग हो सकता है, लेकिन जिंदगी की गुणवत्ता नजरिए पर निर्भर करती है। एक ही बात किसी को आपदा लगती है तो दूसरा उसमें से भी कोई अवसर तलाश लेता है।